दोस्तों, अगर आप भी अपने एयरटेल की और जियो की सिम बीएसएनएल में इंपोर्ट कराने जा रहे हैं तो आपको उससे पहले यह वीडियो पूरी देख लेनी है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आपके क्षेत्र में इसके टावर आते हैं या नहीं। क्योंकि अगर इसके टावर या स्पीड सही से नहीं आएगी और अगर आप इसको इंपोर्ट करवा लेते हैं तो उससे कोई फ़ायदा फिर नहीं होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि जो आपके क्षेत्र है, जो आपका ज़िला है, जो आपका एरिया है, वहाँ पर आप कैसे चेक करेंगे कि जो बीएसएनएल है उसका 4G, 2G, 3G या 4G plus कौन सा नेटवर्क वहाँ पर सपोर्ट करता है। उसी के बाद आप यहाँ पर कीजिएगा, नहीं तो यहाँ पर आप फ़ोन भी नहीं लगा पाएंगे। तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब मैं यहाँ पे आ चुका हूँ अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और अब मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हैं। देखिए, इसे चेक करने के दो तरीके रहते हैं और पहला तरीका रहता है कि आप इसमें इसका ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको ऐप डाउनलोड करवा कर नहीं बताऊँगा, मैं आपको बताऊँगा डायरेक्ट तरीका, जिससे कि आपको जो है ये टाइम बचेगा और आप बड़े आसान से इसको जो है चेक कर लेंगे। इसके लिए आप यहाँ पर अपना गूगल ओपन करेंगे और आप यहाँ पर जो है सर्च करेंगे एन, आपको यहाँ पर सर्च करना है N P E R F। आप जब यहाँ पर सर्च करेंगे तो आप सभी के सामने यहाँ पर ये वेबसाइट आ जाएगी। अब यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ सामने ही दिख जाएगा B S N L three G, four G, five G coverage. आपको यहाँ पर डायरेक्ट क्लिक करना है। देखिए, एकदम डायरेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ और एकदम सही तरीके से डायरेक्ट आपको पता चलेगा। अब इस वीडियो में यहाँ पर हम इंडिया से हैं, उसके बाद यहाँ पर हम बीएसएनएल को सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट डाल देना है। मैं यहाँ पर जैसे कि डाल देता हूँ, मैं यहाँ पर जैसे कि गाज़ियाबाद इंडिया डाल दूंगा। उसके बाद आप सभी देखेंगे यहाँ पर डालने के बाद आप यहाँ पर ऐसे इस पर सर्च करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आप सभी को डाल देना है और यहाँ मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। नीचे यहाँ पर देखिए मैंने डाल के अब इसको सर्च पे क्लिक करके आप यहाँ सर्चिंग पे क्लिक करेंगे और आपको थोड़ा वेट कर लेना है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा आपका अभी प्रोसेसिंग चलती है। अब देखिए, जब आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे तो यहाँ पर आप सबसे पहले देखिएगा, यहाँ पर समझ लीजिए इस चीज़ को। अगर आपके एरिया में जो है ये नीले वाला दिखाएगा, जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर ये नीला यहाँ पर हो रहा है, एक यहाँ पर हो रहा है, तो यहाँ पर टू जी है। अगर यहाँ पर ये आपका दिखाता है हरे कलर की लाइन आपको दिखती है, जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर ये आपको हरे कलर की दिखेगी, तो इसका मतलब यह है कि आपके यहाँ पर थ्री जी नेटवर्क अवेलेबल है। साथ ही साथ अगर आपको यहाँ पर ये ऑरेंज कलर की दिखती है तो इसका मतलब यहाँ पर जो है ये फोर जी है। और अगर यहाँ पर आपको रेड कलर की दिखती है तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर ये फोर जी प्लस मिलता है। तो आप सभी यहाँ पर इसको पहले से चेक कर लीजिएगा, उसी के बाद आप इंपोर्ट कराइएगा। अगर यहाँ पर आपके ये अवेलेबल नहीं हुई तो यहाँ पर आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा और यहाँ पर आपको कॉलिंग भी नहीं आ पाएगी, ना यहाँ से आपकी जो चीज़ें रहने वाली है वह सही से चलेंगी। तो कम पैसों के चक्कर में अगर आप वह चीज़ लगवा लें जिससे कि आप किसी को फ़ोन ही ना कर पाए और आप नेट ही यूज़ ना कर पाए, तो उससे क्या ही फ़ायदा। तो इसी वजह से आपको यह वीडियो बनाई गई है और आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप सिखाया गया है कि आप कैसे इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप जो है बड़े आसान तरीके से इसको यहाँ पर डाल के अपना डिस्ट्रिक्ट जो भी रहने वाला है और यहाँ पर आप टावर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये आपको टावर दिखा देगा। आप यहाँ पर देखिए टावर पे ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके ऐसे ये टावर्स दिखा देगा और आप बड़े आसान तरीके से यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप चीज़ें देखकर यहाँ समझ सकते हैं। और गाइस यहाँ पर आप जब इसको करेंगे तो यह सभी चीज़ें आपको देख लेनी है। सो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर।